नमस्कार, JiT ACADeMY के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। कल हम लोगों ने सापेक्ष तिथि के बारे में जानकारी प्राप्त की। आज पुनः हम लोग निरपेक्ष तिथि के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे कि निरपेक्ष तिथि होती क्या है। ये जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पुरातत्व में आपको मैंने जैसे बताया कि बिना तिथि के अगर आपके पास तिथि नहीं रहेगी तो वह केवल कपोल कल्पना रहेगी और उसको आज के इस वैज्ञानिक युग में स्वीकार नहीं किया जाएगा। इसीलिए पुरातत्वविद पुरातत्व में निरपेक्ष तिथि विधि का प्रयोग करते हैं। निरपेक्ष तिथि विधि होती क्या है यह जानना थोड़ा बहुत आवश्यक है। आपको ज्ञात हो कि निरपेक्ष तिथि काल निर्धारण की वह विधि है जिसमें वैज्ञानिक जिसमें वैज्ञानिक आधार का प्रयोग किया जाता है, जिससे कि हम बेहतर रिजल्ट प्राप्त कर सकें। और ये रिजल्ट आपके पूरी तरह से विज्ञान की विभिन्न विधियों पर आधारित होते हैं, जिससे आपके सामने उस काल की, जिस उपयुक्त काल का हम एक्सकेवेशन कर रहे हैं, वहाँ से जो पुरावशेष प्राप्त हो रहे हैं उसकी एक DATING आपको जो है क्या एब्सोल्यूट DATING प्राप्त हो सके। वह जो DATING आपको प्राप्त होगी वह किसी पर आधारित नहीं होगी, इसलिए हम उसको कहेंगे कि वो क्या है, रिलेटिव DATING नहीं होगी, बल्कि वो क्या होगी, एब्सोल्यूट DATING होगी, जो पूरी तरह से अपने आप में स्वतः ही क्या होगी, आधारित होगी, जिससे आपके जो पुरातात्विक उत्खनन है उससे जो DATING क्या है आपको बेहतर आयाम प्रदान करेगी। अगर हम आपके नेट के सिलेबस को देखें तो नेट के सिलेबस में मुख्य रूप से जो DATING एग्ज़ाम की दृष्टि से दी गई है उसमें आपका सी फोर्टीन के बारे में चर्चा की बात की गई है, पोटेशियम आर्गन की बात की गई है, फिशन ट्रैक की बात की गई है। इन सब चीज़ों को आपको उसमें सिलेबस में दिया हुआ है कि इन सब चीज़ों को पढ़ना है। फिशन ट्रैक की बात की गई है। उसके अलावा आपका टीएल DATING की बात की गई है, थर्मोलेंसिस की बात की गई है। उसके अलावा आपको जो है वृक्ष वलय की बात की गई है, वृक्ष वलय की बात की गई है। इसके अलावा आपके लिए जो है पूरा चुंबकीय पैलियो मैग्नेटिक की बात की गई है। इसके अलावा वार्म विश्लेषण की बात की गई है। इसके अलावा ई एस आर DATING की बात की गई है। इसके अलावा ऑब्सीडियन की बात की गई है तथा कॉस्मोजेनिक न्यूक्लाइड तिथियों के बारे में जानकारी की बात की गई है। इस तरह आपके सिलेबस में कुल मिलाकर 10 डेटिंग्स के बारे में पढ़ना है, परंतु इसके अलावा भी कुछ डेटिंग्स होती हैं जो आपको नए वैज्ञानिक आयाम प्रदान करती हैं, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण DATING हम ए एम एस को रखते हैं। ये सी फोर्टीन का ही एक एडवांस्ड वर्जन है जिसके बारे में आगे चर्चा करूंगा, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में इसका ए एम एस का फुल फॉर्म पूछ लेते हैं या इसके लिए कितना पदार्थ यूज़ होता है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, तो इसको हम सी फोर्टीन के अंतर्गत इसका चर्चा करेंगे। उसके बाद हम जो है यूरे-, यूरेनियम थोरियम की बात कर सकते हैं। यूरेनियम थोरियम भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण DATING है, उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे यूरेनियम थोरियम की। उसके बाद एक और बहुत महत्वपूर्ण DATING है इलेक्ट्रॉन स्पिन रिसोनेंस ई एस पी, ये भी महत्वपूर्ण DATING है। तो और उसके अलावा एक और महत्वपूर्ण DATING होती है जो आपके यहाँ पूछी जाती है, वो है O E S, optical emission spectrometry, O E S. तो इस तरह से ये डेटिंग्स 12-13 प्रकार की हैं, लेकिन एग्जाम में जो सिलेबस आपका दिया है उसमें 10 प्रकार की तिथियों की चर्चा की गई है। अब हम बारी-बारी से एक-एक तिथि की आपके सामने चर्चा करते हैं, जिससे कि आपको संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। सबसे पहले हम बात करते हैं रेडियो कार्बन की। रेडियो कार्बन या सी फोर्टीन विधि के नाम से भी इसे जाना जाता है। आपको ज्ञात हो कि 1949 में इसको डब्ल्यू एफ लिवी ने सबसे पहले इंट्रोड्यूस्ड किया। और यह सिद्धांत क्या है, लकड़ियों में, कोयला में, हड्डियों में तथा अन्य कार्बनिक जैविक पदार्थों में इसका यूज़ करते हैं और इसके आधार पर हम DATING ज्ञात करने का प्रयास करते हैं। होता क्या है कि समस्त सभी जो जीव हैं, मानव या पेड़ पौधे या जीव जंतु में क्या है, एक तो सी ट्वेल्व और सी फोर्टीन, ये दोनों तत्व मौजूद रहते हैं। और जब किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो जो सी फोर्टीन है, जो ये सी ट्वेल्व है, यह तो क्या है, स्थिर रहता है, ये रहेगा आपका स्थिर। परंतु जो ये सी फोर्टीन है यह धीरे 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 कम होता जाता है। जैसे जैसे यह कम होता जाता है उस तरह से आपका जो है सी फोर्टीन की मात्रा लगातार कम होगी। और इस विधि को ज्ञात करने के लिए हमारे यहाँ सी फोर्टीन की जो तिथि, हाफ तिथि दी गई है वो दी गई है पाँच हज़ार सात सौ तीस। कहा गया है कि सौ फुट सी फोर्टीन की आधी रेखा या हाफ लाइफ कितनी होती है, पाँच हज़ार तीन सात सौ तीस होती है। और ये पहले जो है मानी जाती थी पाँच हज़ार पाँच सौ अड़सठ। तो एक आध बार एग्जाम में ये पूछा गया है कि सी फोर्टीन की हाफ लाइफ क्या होती है। सी फोर्टीन की हाफ लाइन कितनी होती है, हाफ लाइफ पाँच हज़ार सात सौ तीस। इसको एकदम दिमाग में रख लीजिएगा क्योंकि यह क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि सी फोर्टीन की हाफ लाइफ क्या होती है। सी फोर्टीन की हाफ लाइफ पाँच हज़ार सात सौ तीस होती है, वर्ष होती है। लेकिन होता क्या है कभी, और इसमें मुख्य रूप से चालीस से पचास हज़ार वर्ष तक के कालखंड को हम जानते हैं, और अगर बहुत नीचे तक जाएं तो हम जो है अस्सी हज़ार तक ही जान सकते हैं। परंतु इसी का एडवांस वर्जन आपके सामने ए एम एस, अर्थात मैं इसकी स्पेलिंग आपके सामने लिख देता हूं जिससे आप इसको नोट कर लें क्योंकि फुल फॉर्म पूछा भी गया है इसका। Accelerated, accelerated mass, accelerated mass spectrometry, अब उसमें जो है स्पेक्ट्रोमेट्री, ये एक विधि होती है एम एस। इसके आधार पर जो है हम DATING ज्ञात करने के लिए जो कार सी फोर्टीन की विधि होती है उन्हीं पदार्थों का, उन्हीं सामग्रियों का यूज करते हैं, और इसमें केवल एक मिलीग्राम कार्बन की ज़रूरत होती है। एक मिलीग्राम अगर आपके पास कार्बन है तो आप जो है DATING ज्ञात कर सकते हैं, और वो DATING आपकी जो है एक लाख वर्ष तक की DATING हो सकती है। तो यह एक बार नेट में पूछा भी गया है कि एम एस DATING का full form accelerated mass spectrometry होता है, और इसमें पूछा यह गया था कि इसमें कितना कार्बन जरूरी है, इसमें एक मिलीग्राम कार्बन जरूरी होता है। तो ये एग्जाम में अगर आए तो आप इसको जो है अच्छे से इसका उत्तर करिएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं दूसरी की तरफ। दूसरा है आपका पोटेशियम आर्गन। पोटेशियम आर्गन, जैसा कि इस विधि द्वारा बेसिकली हम जो है ज्वालामुखी राख में मौजूद प्रागैतिहासिक अवशेषों का अध्ययन इससे करते हैं। जो ज्वालामुखी राख में मौजूद प्रागैतिहासिक अवशेष होते हैं उनका अध्ययन करते हैं, और इन अवशेषों में सी, के फोर्टी या और आर्गन, पोटेशियम और आर्गन के अनुपात को मापकर किसी चट्टान की आयु निर्धारित की जाती है। इस विधि से पचास हजार लाख वर्ष पुरानी वस्तुओं का काल निर्धारण किया जा सकता है। इससे पूर्वी अफ्रीका में आदिमानव के जीव अवशेषों और पदचिन्हों का काल निर्धारण किया गया है। आपको बता दें कि ओल्ड वाई गार्ज का नाम आप लोग सबने सुना है, तो वहाँ की तिथि ज्ञात करने के लिए पोटेशियम आर्गन विधि का प्रयोग किया गया था और इसके जनक हैं सी एफ वी वाइजसेकर, ठीक है। और उसके अलावा हम अगर आगे चलें तो फिशन ट्रैक की बात करें, फिशन ट्रैक में भी जो है ज्वालामुखी राख और चट्टानों, अस्थियों आदि का प्रयोग किया जाता है, जिसमें जो है लाखों वर्ष पुरानी चीज़ों को हम ज्ञात कर सकते हैं। इसके जनक फ्लिस्चर महोदय हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आप में आते रहते हैं, इसलिए इनको बहुत सावधानी पूर्वक देखिएगा। फ्लिस्चर महोदय इसके जो है जनक हैं और ज्वालामुखी राख के लिए या पहाड़ों पर, पहाड़ी क्षेत्रों में इससे तिथि ज्ञात करने के लिए इसका हम लोग जो है प्रयोग सामान्य तौर पर करते रहते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम अब आगे बात करते हैं थर्मोल्यूमिनेसेंस। इसके जनक कौन है? एफ डेनियल हैं थर्मोल्यूमिनेसेंस के। और इस विधि में क्या करते हैं, पुरातात्विक स्थलों से क्या होता है, प्रचुर मात्रा में आपको मृदभांड प्राप्त होते हैं और क्या है, गैर जैविक अवशेष के काल निर्धारण में जो है क्या है, सहायक होते हैं। ये मृदभांड क्या होते हैं, गैर जैविकी अवशेषों के काल निर्धारण में सहायक होते हैं। इस विधि में यह माना जाता है कि मृदभांडों में इलेक्ट्रॉन युक्त कुछ धातु के अंश मौजूद होते हैं। कैसे? इलेक्ट्रॉन युक्त, इसको याद रखिएगा, आप पूछ सकता है कि किस तरह के धातु की अंश विद्यमान रहते हैं, तो इलेक्ट्रॉन युक्त धातु की अंश मौजूद रहते हैं जो इनके निर्माण के समय से ही इनमें बसे रहते हैं। यदि ऐसे किसी एक विशेष नमूने के टुकड़े को प्रयोगशाला में गर्म किया जाए तो इसमें जो संचित ऊर्जा रहती है, जो इलेक्ट्रॉन रहता है, संचित ऊर्जा क्या है, प्रकाश के रूप में उत्सर्जित होती जाती है, जो क्या है, मापी जा सकती है। उसको अगर हम माप लेंगे, इस आधार पर ज्ञात किया जा सकता है कि यह भांड सर्वप्रथम कब जलाया या पकाया गया है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन एक बार पूछा गया है कि थर्मोल्यूमिनेसेंस में किस चीज का जो है उत्सर्जन होता है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है, इसीलिए इसको आप बिल्कुल याद रखिएगा, ये एग्जाम के दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके जनक एफ डेनियल हैं। उसके बाद हम अगर आगे चलें तो बात कर लेते हैं वृक्ष वलय डेंड्रोक्रोनोलॉजी की। आप जानते हैं कि वृक्ष वलय का भी बहुत महत्व है और वृक्ष विलय <clears throat> जो हमारे पेड़ होते हैं, पेड़ों में जो पेड़ का पीछे काटा जाए अगर, तो पेड़ में एक जो उसका गोला आपके सामने उपस्थित होता है, उसमें कई तरह के रिंग्स या वेल्स बने होते हैं, गोल गोल लच्छेदार गोल गोल बने होते हैं, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से आप देख सकते हैं। इस तरह से कई बने होते हैं जिनके आधार पर हम जो है उनकी गणना करते हैं। इसे ए ई डगलस महोदय ने इसको ईजाद किया था और इससे जो है चौहत्तर सौ वर्ष पूर्व तक की तिथि ज्ञात की जा सकती है। उसके अलावा अगर हम आगे चलें तो पैलियोमैग्नेटिक या पूरा चुंबकीय तत्व की चर्चा की जा सकती है, जिसके जनक डॉक्टर रॉबर्ट्स डुबोसिस हैं। यह बहुत महत्वपूर्ण विधि है जिसमें जो है चुंबकीय अवशेष जैसे लावा, जो हमारा वाल्केनिक लावा होते हैं, वहाँ से जो लावा निकलते हैं उनके आधार पर प्राप्त चीज़ों से हम जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। और इसका प्रयोग आजकल लगातार जितने भी ज्वालामुखी क्षेत्र हैं, इंडोनेशिया हो गया और अन्य क्षेत्र हो गया, इवन भारत में भी इस विधि का प्रयोग आजकल किया जा रहा है तिथि ज्ञात करने के लिए। और नए नए और अच्छी साइंटिफिक डेट्स हमारे सामने आ रही हैं, जिससे पुरातत्व के क्षेत्र में इसका महत्व बढ़ा है और यह एग्ज़ाम की दृष्टि से भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नया है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो वर्व एनालिसिस, वर्व एनालिसिस इसके जनक हैं वैरन जेराल्ड देगेयर। ये क्या है, ये भी जो है भूतात्विक घटनाओं और झीलों में से संबंधित चीज़ों का ये अध्ययन करते हैं। इसके जनक वैरन जेरार्ड देगेयर हैं, इसके बारे में आप ज़रूर देखिएगा। उसके साथ ही साथ E S R, electron spin resonance, electron spin resonance, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर क्या है, हड्डी और शंख में जो से इसको हम ज्ञात करने का प्रयास करते हैं। ये येगेनी और जेवोसिक, येगेनी जेवोशिक ने इसका जो है इसके जनक हैं या प्रतिपादक हैं यूँ कहें, क्योंकि इन्होंने ही सबसे पहले इसका प्रयोग किया और यह विधि हड्डियों और शंखों में इसका प्रयोग किया जाता है। इस क्योंकि होता क्या है कि हड्डियों में क्या होता है, दांत में आपके इनेमल जैसे जो पूरा जो अवशेष प्राप्त होते हैं उनसे ये DATING ज्ञात करने का प्रयास करते हैं। आप जानते हैं कि सब आपके दांत में सबसे मजबूत क्या होता है, इनेम, इनेमल नामक पदार्थ होता है और उससे क्या है वो कभी गड़बड़ नहीं होता है। तो उसके आधार उसी से ये लोग जो है यह तिथि ज्ञात करने का प्रयास करते हैं। तो इसके जनक ये गेने जो वो सिकी हैं। इसके अलावा अगर हम आगे बात करें तो ऑब्सीडियन हाइड्रेशन है, इसके जनक इरविंग फ्रेडमैन हैं और रॉबर्ट एल स्मिथ ये हैं। इसमें ऑब्सीडियन नामक एक पदार्थ होता है, उससे जो है इसके विषय में जानकारी प्राप्त करते हैं। उसके बाद अगला पॉइंट आपका जो है कॉस्मोजेनिक न्यूक्लियराइड होता है। इसका प्रयोग जो है कहाँ करते हैं, इसका प्रयोग जो है हिमालयी क्षेत्रों में या पर्वतीय क्षेत्रों में वहाँ के आइस एज को या पृथ्वी की सतह पर चट्टान के लिए उम्र का अनुपात ज्ञात करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। भारत में जो लाहुल हिमालय का क्षेत्र है, भारत में लाहुल, लाहुल हिमालय के क्षेत्र में इसका मुख्य रूप से प्रयोग किया गया था और <laughs> इसके प्रयोगकर्ता थे Owen, L A Owen, इन्होंने इसको जो है लाहुल हिमालय के क्षेत्र में भारत में इंट्रोड्यूस किया, जो बहुत महत्वपूर्ण आधार हमें दे रहा है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण DATING आपके सामने हम ग्यारहवें पॉइंट के रूप में रखते हैं, वो है यूरेनियम थोरियम यूटीएच। यह यूरेनियम के समस्थानिक या आइसोटोप के रेडियोधर्मीकरण क्षरण मापन पर आधारित होता है। यह बेसिकली क्या होता है कि यूरो जो यूरेनियम के समस्थानिक होते हैं उनका जो एक रेडियोधर्मी क्षरण होता है उस पर यह आधारित होता है। यह विधि पचा पाँच लाख से पचास हज़ार वर्ष तक की वस्तुओं का काल निर्धारण करता है और इसलिए इसका भी बहुत महत्व है। इसके अलावा एक अन्य विधि जो है वो O E S optical emission spectrometry है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। इसमें हम क्या करते हैं, बेसिकली जो शिल्प तथ्य जैसे हो गया आपका मनका या बीट्स जिसको बोलते हैं, उसके अलावा आपके जो ये मृदभांड हैं, ये पॉटरी हो गया, मृदभांड हो गया, और धातु में मौजूद तत्वों के विश्लेषण के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसमें लेज़र किरणों के माध्यम से नमूने के अणुओं का उद्दीप्तन किया जाता है और प्रकाश तरंग की लंबाई मापी जाती है। इससे किसी वस्तु में प्रयोग किए गए मूल पदार्थ और उसके स्रोतों की पहचान करने में भी मदद मिलती है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसका आप जो है फुल फॉर्म जरूर याद रख लीजिए कि ओ ई एस का फुल फॉर्म क्या होता है। हो सकता है कि एग्जाम में पूछ ले, तो इसका फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल ऑप्टिकल इम्यूजन और स्पेक्ट्रो, फिर आगे हो जाएगा ये स्पेक्ट्रोमेट्री। ये हो गया आपका ओ ई एस, मतलब ऑप्टिकल इम्यूजन स्पेक्ट्रोमेट्री। ये लगातार आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है। तो पूरा अवशेषों से जब हम तिथि अच्छे से ज्ञात कर लेते हैं तो उससे हम अपने सामने एक बेहतर परिणाम लाते हैं। और आपकी परीक्षा की दृष्टि से एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि अभी कुछ दिन पहले हुई परीक्षा में उसमें पूछा गया था कि टी एल DATING में किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है या इससे कौन किसका मापन किया जाता है। तो इससे जो आपका ये होता है ताप संदीप्ति विधि होता है, टी एल थर्मल सेंसिस में कौन सा चीज़ का मापन किया जाता है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन का मापन किया जाता है, इसलिए इसको याद रखिएगा। ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। उसके अलावा एक और क्वेश्चन आपके अभी दिसंबर जो ये 2019 में प्रश्न हुआ है, उसमें एक, एक, एक प्रश्न पूछा गया था जिसमें ए बी सी डी करके चार प्रश्न दिए, चार साइट का नाम दिया गया था और उस सूची दो में जो है चार ऑप्शन दिए गए थे, जिसमें पहला था बोरी, और इनको मिलाने के लिए दिया गया था कि एक का दूसरे से मिलान करिए। तो आप जान लीजिए उसमें जो है बोरी नामक पूरा स्थल का जो है मापन, वहाँ की जो तिथि की गई है वो आर्गन विधि से ज्ञात की गई है। उसमें था पोटेशियम आर्गन जो विधि है वो बोरी नामक साइट से उसका प्रयोग किया गया है। और उसके बाद दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु जो है वो था आपका ईसमपुर। ईसमपुर में जो है ई एस आर विधि का प्रयोग किया गया था। ई एस आर, ईसामपुर या ईसामपुर भी इसको कहते हैं। यहाँ पर जो है ईसामपुर में इस विधि का प्रयोग किया गया था। अभी एग्जाम में आया है, आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि आजकल किस साइट में किस विधि का प्रयोग किया गया है ये बहुत महत्वपूर्ण पूछा जा रहा है। अगला एक इसी में अगला है कि अतिरम पक्कम आज तक जो है यह साइट जो है आप जानते हैं दक्षिण भारत में है और इसके, इसमें शांति पप्पू मैम लगातार काम कर रही और यहाँ से जो है प्री हिस्टोरिक बहुत ही पुरानी डेट आई है जिसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। इसकी जो DATING की गई है अतिरम पक्कम की, अतिरम पक्कम की DATING की गई है वो कॉस्मोजेनिक से की गई है। कॉस्मोजेनिक मैंने आपको बताया कॉस्मोजेनिक से भारत में जो DATING की गई है इससे बहुत पुरानी DATING आई है भारत की ये। उसके अलावा एक साइट है आपकी पटपरा, आप जानते हैं पटपरा, पटपरा में भी जो है DATING की गई है वो टीएल DATING या थर्मोलेंसिस DATING, थर्मोसिलेंसिस या ताप्त संदीप्ति विधि से उसका अध्ययन किया गया है। तो इस प्रकार इससे कहीं ना कहीं सापेक्ष और निरपेक्ष तिथि दोनों से मिलाकर एक क्वेश्चन आपका निसंदेह आएगा जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग इसको कायदे से तैयार कर लीजिए। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, जिससे कि हम लोगों को भी मोटिवेशन मिले और हम लोग बेहतर वीडियो बनाकर आपके सामने उपस्थित हो सकें। धन्यवाद।